कि एडियर फ्रेंड इस अलिफ फ्रॉम अलांड फिचर्ज यूटिप चैनल सो अधियर फ्रेंड कैसे हैं आप सब लोग तो फाइनली आज इस वीडियो को मेक करने में बहुत ज्यादा सक्सेस्फुल हो गया हूं क्योंकि ये त्री वीक्स से मैं कोशिच कर रहा हूं इस tutorial आया हैं तो मैंने उसमें जिकर किया है इस वीडियो का के हम एक क्विस्ट कंप्लीट करेंगे जिस से हमें समिठीं जो लैवल है वो 29 हमें रिवार्ड के तौर पर दिया जाएगा तो लगवग 3 वीक से मैं इस पर वर्किंग ही कर रहा हूं लेकिन कोई टाइम ही नहीं बना आज भी सुबो से लेकर रात हो गई है तो सुबो मैंने सोचा है दिन में शूट करूंगा लेकिन ऐसा टाइम ही नहीं मिला कभी बारिश हो जाए कभी लाइट की प्रॉब्लम सो एनिवे अब हम इस पर काम कर रहे हैं तो इंशाला हम इस पर कंप्लीट भी करेंगे कैसे हैं आप सब लोग आई होप कर रहे होंगे आज कल मौसम बहुत ज्यादा नाइस है गर्मी तो है लेकिन मौसम भी बहुत अच्छा है आज का जो हमारा टॉपिक है वह बहुत इंटरस्टिंग है स्पेशली उन लोगों के लिए जो स्टील बार पर वर्क करते हैं या ल कर सकते हैं तो जो लेवलिंग करना चाहते हैं उनके लिए तो एक सेम है उनके लिए च्छोटी सी ट्रिक है वह यह है कि अगर कोई बंदा आपने बड़े काउंट बना रहा है मतलब 99 लेवल का या 50 लेवल का तो उसके लिए एक च्छोटी सी मैं उनको एक मश्रा दूँग कभी स्मिफिंग की कभी माइनिंग की कभी रेंच की हर लिहाज से वह आपके बढ़ते रहते और एक डम से उपार आती हैं जैसे कि अभी मैं इसके बारे में बात कर रहा हूं कि 29 29 काफी ज्यादा लेवल होता है इसका स्मिफिंग का ठीक है 29 लेवल एक दम से सिर्फ 10 मिंट की अगर वैसे 29 लेवल करने जाएं ब्रॉंज बार और आईरन बार लगाएं पहले ब्रॉंज बार लगेगी उसके बाद प्रॉंटे के अंदर वो आपका 29 लेवल होगा या 35 लेवल तो मैंने सोचा कि आपसलों के साथ इसको इस ट्रिक को शेर किया जाए काफी वीडियो में मैंने जिकर कर चुका हूँ इस बारे में ठीक है तो बस टाइम नहीं मिला था मैंने आपको और रेड़ी बता चुका आज हम इस वीड़ियो पर काम करेंगे इंशाला अब ही मैं इंट्रो दे रहा हूँ इसके बाद उस बार इस फ़ीशी पर चलेंगे ड्रैकेस पर वर्क करेंगे कि इसको किस तरह से हम वो रिवाड हासल कर सकते हैं बगएर किसी की यह बैगार किसी मिंबर्शिप की है या मि से बड़ी बात इसमें जस्ट थोड़े से आप मतलब ट्री बगारा कट करके उनको सेल करो थोड़े से चीज़ें नहीं होती है वह आपके पास होनी चाहिए तो यह हैं जी क्विस्ट यह आपके सामने आगा होगा ठीक है यह मेरे हैंड के उपर इसको इसका नाम है डार्क सॉल्ट यह फ्री बंदे भी यूज़ कर सकते हैं और मेंबर्शिप भाल भी यूज़ कर सकते हैं ठीक है इसको हम आज कम्प्लीट करेंगे जस्ट सिर्फ 10 मिन्ट लगेंगे तो हमारा जो समिछ जो पॉइंट है वो 29 लेवल भी आपको दिखाऊंगा मैं कि किस तरह से ले सकते हैं ठीक है और दूसी बात यह है कि मैंने आपके लिए एक फैक्टर चोड़ना था इस वीडियो में वह यह है कि मेरा जो यूट्यूब चैनल है वह काफी डाउन उसकी रैंकिंग हो गई है वह इस वज़ए से होगी है कि मैंने कुछ वीडियो में अपने वाटसेप नंबर दे दिये थे तो लोग मेरे वीडियो छोड़ कर मुझे वाटसेप पर ड्रेक्ली कांटेक्ट करने लगी है तो आज के बाद सिर्फ इतनी है परसनली कोई चीज होगी तो मैं वाटसेप पर आपको आंसर दिया करूंगा किसी को कोई प्राब्लम होगी सॉरी फॉर डैट बार बार कहरा हूं सॉरी इसके लिए कुमेंट्स बॉक्स में अपने सवाल पूछिए उसी में जवाब दूँगा अगर किसी को परसनल कुछ होगा मसला हल नहीं हो रहा होगा तो मैं खुद उसी जगह पर मैंशन करूंगा कि ये मेरा वाटसब नंबर है मुझे से कॉंटेक्ट आप कर सकते हो अज के बाद मैं अगर जवाब दूँगा हाँ किसी ने एम का रेट और इस तरह एम सेल करने तो वह मुझे से राप्ता कर सकते हैं वाटसएप पर अधर वाइस जो गेम के मतलिक या इस अरनिंग के मतलि लेकिन एक थाम्जब का उप्शन होता है उसको कोई ने क्लिक करता देखो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता ना आपको ना मुझे पड़ता है ठीक है अगर आपके जहन में मैं पता नहीं उससे क्या ले रहा हूं उससे कुछ भी नहीं मुझे मिल रहा और सबस्क्राइब भ तो सबस्क्राइब करता है तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं तो सबसे पहले आप तक पहूंचते हैं जेस्ट इतनी इसी बात है और इसमें कोई rocket science नहीं के पता नहीं मैं क्या कर रहा हूं आप लोगों का कुछ ले रहा हूं कुछ भी नहीं ले रहा हूं प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकम को दुबाएं जो न्यू है ठीक है और उसके साथ लाइक करना मत भूलिएगा और आज के बाद जित के अगर आप कोईस्ट बगएरा की समझ नहीं आ रही है आप चाहते हो के मैं वो आपको वीडियो के जरीए कंप्लीट करके दूँ तो आपको अपना काउंट वो उसके रिक्वाइमेंट सारी देनी होगी तो हम वो इस तरह सभी के सामने शेयर करूंगा जैसे के अभी मैं जा रहा हूं ठीक है सुरिया फ्रेंड कोईस्ट का नाम है डार्क स्वाल्ट ठीक है उसके लिए चंद एक चीजों की जरूरता है जब हम पिसी पर चलेंगे तो मैं आपको उसका भी बिता दूँगा और इस कोईस्ट के लिए ज्यादा रिक्वाइमेंट नहीं है इसके लि पादी ये कुस्ट स्टार्ट होगी तो मैं इस वक्त जो कुस्ट कर रहा हूं वह है मेंबर्शिप वाले अकाउंट में ठीक है आप भी मेंबर्शिप वाले में करो गए तो ज्यादा बेनिफिट होगा उससे यह जल्दी हो जाती कंप्लीट ठीक है तो डियर फ्रेंड प्ल काम नहीं है तो मैं यूट्यूब पर ही आपको इसके बारे में ज्यादा गाइड कर सकूंगा ठीक है क्योंकि आज को बाद मैं ज्यादा यूट्यूब पर ही रहूंगा इस तरह मैं लाइब नहीं आया करूंगा ठीक है तो यह है सबस्क्राइब को बटन ठीक है इसको क्लि कीजिए ताके जैसे हम फ्यूचर में को वीडियो अप्लोड करें तो सबसे पहले आप तक मिलें थेंक्यू सो मच अला नहीं गेवान सब्सक्राइब डी चैनल ऑनलाइन फ्यूचर एंप्रेस्टी बेल आइकन टुगेट फॉस्ट नोटिफिकेशन सो दिया फ्रेंड यहां पर हम अपने पीसी पर आगे हैं प्रैक्टिकल करने के लिए सो इस क्वेस्ट के लिए कौन कौन सी चीज़ों की जरूरत होती है इसकी लिस्ट यह आपके सामने आगी है आप इसको अच्छी तरह से रीड कर लो मेरा तो ख्याल है आप इसको एक कॉप स्वाल्ड ठीक है कोईस्ट ठीक है यह फ्री वर्ड के लिए मैं और अर्डी बजा चकाऊंट ठीक है और मेंबर्शिप वालों के लिए भी है ठीक है मैं थर्द सभी का सेम ही है तो नमबर वन पर जो में चीज़ चाहिए उसका नाम है रेड बैरी ठीक है इसकी बहुत चीज़ पत्थर तोड़ते है ठीक है इसके बाद थर्ड नमबर पर जो चीज़ आपने लाजमी लेना है क्यों क्योंकि वह आपको मैं जब हम प्रैक्टिकर करेंगे तो उस पर बताऊंगा वह किसली जरूरी होता है ठीक है उसके बाद दो विराक लेनी है एक हमने एक पोस सारी पेस कंट्रोल टेलिपॉट लेना है वो बहुत लाजमी है उस जगा पर पहुंचने के लिए जिस जगा पर हमारी क्विस्ट के लिए जो हमने कंप्लीट करनी है उस बंदे को वो देनी पड़ेगी वो चीज तब जाके वो हमें क्विस्ट का जो है अप्शन देगा तब जाके हमें वो एक सौर्ड बनवा के देगा अब असान लफजों में आपको बताओं तो इस कुष्ट में क्या है यहां पर हमें एक स्कॉायर नाम का बंदा होगा उसके लिए एक तलवार जो है उसकी गुम हो जाती है वो लेकर आनी होती है ठीक है वो तलवार जो होती है सबसे पहले हमने एक लाइब्रेरियन जिसका दान पीजिंए नाम होते है री अल्डिव उससे बात करनी होती है वहमें सीधा भीच्ट के पास अब धार किया करते है यह हमसे एक रेड्ड युरु यहां ये लीट आपाल तफिर उस्से टाओ क्रते हैं उसके बाद करने के बाद वह हमें एक गार केंडर बीचता. जहां पप्थर हमने माइनिंग करना होता है माइनिंग करना को एक पथर होता है खास किसम का, उसके अंदर बहुत डेंजर्व होता है, वह भी हमारा सटैमना हमें काम आप कॉछ पूड जो है, वह आपने ले लेने हैं, इसके अंदर सौरी मैंने फूर का जिकर नहीं किया फूर आपने लेने हैं लाजमिंग ठीक है कोई मचली बगएरा यह से इस तरह से जो भी मचली आपने खरीद लेनी है ठीक है पांच शे आपने अपने इन्वेंटरी में राक लेनी है भी हम प्रैक्टिकल करेंगे तो आपक में उसके क्विस्ट पॉइंट देगा और साथ में रिवार्ड के तोर पर हमें 29 जो लेवल स्मिटिंग का वो दे देगा तो चली स्टार्ट करते हैं यहां पर मैंने अपना अकाउंट अन करके रखा हुआ ठीक है यह मिंबर्शिप वाला अकाउंट है मैं आपको भी दिख सकते हैं मेरे आठ दिन रहें इस काउंट की मेंबर्शिप एक्सपायर होने में तो मैं इसको क्लिक है टू प्ले करता हूं यहां पर ठीक है सॉरी इसलिए कर रहा हूं क्योंकि मेरा जो नेट है थोड़ी सी प्रॉब्लम कर रहा ठीक है अगर मैं आपको लेवलिंग पर हैं जब वहां पर जाओंगा तो वीडियो को फॉस्पारवर्ड कर दूंगा ताकि वह जल्दी से हमारा जो लेवल कंप्लीट हो जाओ क्योंकि मेरी यादत है मैं शुरू से लोगों को बेसिक से एंड तक समझाता हूं ठीक है तो हमने क्विस्ट कौन से कंप्लीट करनी है म पर आता हूं तो यहां पर क्विस्ट होगी यह देखें नाइट सौ ठीक है इसको मैं अपन करता हूं इसकी रिकॉर्मिमंट आप चप कर सकते हूं यह देख सकते हैं इसकी जो छोटी सी क्वार्मेंट है वो है लेवल 10 माइनिंग लाजमी होनी चाहिए ठीक है उसके बाद अगर आपके पास वहां पर आइस वारियर होंगे गार के अंदर उसकी इतनी नहीं है वहां आपको एक ट्रिक बताऊंगा उनसे कैसे बचता है ठीक है तो चलिए पहले हम अपनी माइनिंग कर लेते हैं 10 लेवल कैसे करने हैं तो मेरे पास और रेडी मैंने अगर बॉड़ी पर क्लिक करता हूं तो यह देखे पिक्स ठीक है ब्रॉंज बार की पिक्स एक्स मैंने पास है तो मैं यहां से दोड़ता हूं और पॉइंट पर जाते करेंगे अपना लेवल जो अप करेंगे कुछ की कम्प्लीट करेंगे कुछ की जो रिक्वाइमेंट है माइनिंग की वह हम कम्प्लीट करेंगे तो बिलकुल हमने ग्रेंड अक्सिंच सीधा दोड़ना है ठीक है यहां पर कुछ पत्तर वाली होंगे यह देखें यह देख सकते हैं यह माइनिंग वाला एरिया है यहां पर आपके हमने कुछ पत्तर तोड़ने है जिससे हमारी जो लाइन टैन परसेंट हो जाए मतलब टै हो जाए तो यहां पर मैं खड़ा हो जाता हूं ठीक है यह कहीं पर भी आप खड़े हो जाओं यहां पर आपको एजी लगे ठीक है तो इधर मैं आ जाता हूं तो इन पत्रों को मैं तोड़ना शुरू कर देता हूं सौरी इसके अंदर मैंने देखा नहीं मेरे कुछ चीज़ें पड़ी हुई थी एनिवे कोई बात नहीं हमने माइनिंग करनी है तो इसको तोड़ना शुरू करते हैं यहां पर मैं वीडियो को जो ना फास फारवर्ड कर देता हूं ताकि हमारा जो काम जल्दी हो जाए ठीक है अगर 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 पॉंट पर आते हैं तो नाइट शॉल्ड पर आते हैं तो आप देख सकते हो यह लेवल 10 माइनिंग पर हमारा जो रेज हो गया है तब हमारा घो एक पॉंट है वो कंप्लीट हो ज ता न है हूंबारा से ग्रेडव शार्व्ड यहां पर जाकि हम यह जो हमारी चीज़ें को रखते हैं और जो छीज़ें हमने लिंग है थीक है उनकी लिस्ट यह दबारा मैं आपको आस माने लियादा ही तर तो शुरुद से बेसिक तो पर मैंने इसलिए बताऊ था मैं लेवलिंग करके रख सकता था मैं चाथ में आप लोगों को किसि किसंकि कोई प्रशानी का सामना ना करना पड़े इसलिए मैंने आपके सामयं थुझी सि gun lead की किर टिक तो मैं जो यह पत्थर बगेरा है हैं इनको यहां से sell कर देता हूं ठीक है इनकी जूरूरत नहीं है ठीक हो गया यह अब ब्रेंट्स आपके सर्म ने स्वारा से मैं यहां पर शो कर देता हूं कि क्या कि हमें चाहिए number one पर हमें चाहिए redberry ठीक है अब रेड बैरी जो है, यहां पे मैं प्रचेज कर लेता हूँ, इसके लिए जो हमेरे चाहिए ना मतलब कौइन्स, यह इतने ज्यादा नहीं चाहिए, यह 150 के हैं, हमें सिर्फ और सिर्फ अगर यहां पे मैं सिर्फ 50 के बाहि निकालेता हूँ, तो यह भी हमें इनफ होँगे हुआ है ऋपकर सामने देख सकते हैं कि मैंने इतने निकाल ले ठीक है अब हमारे पास औरेडी है ठीक है फिक सेक्स उसने पनी हैंड में पकड़ी हição यह यह वाली ठीक है बाकि एक मैंने ये ले ली ठीक है उसके बाद नमबर दो पर है पिक्स एक्स वो हमने ली हुई है आइरन बार हमने दो पर चेस करनी है तो यह iron bar हमारे पास आगी यह मैं two ले लेता हूँ ठीक है rate up करके ठीक है उसके बाद हमें क्या चाहिए stamina potion यह लाजमी लेना है यह stamina potion आपने ले लेना ठीक है यह free bird में नहीं आएगा membership करनी पड़ेगी membership के अंदर यह stamina potion शो होता है otherwise energy potion यह कुछ और शो होगा ठीक है तो मैं यह quantity में एक enough है मेरा ख्याल है ठीक है तो मैं ले लेता हूँ एक यह तीन चीज़े होगी ठीक है food हमारे पास already है यह देखें यह मचलिया आपने salmon जाया है यह ले लेनी है आपने पांच छे जितनी भी लेनी पिक्सक्स आपके पास है तीन तो दो पांच चीज़े होगी ठीक है विरॉक आपने ले लेना है टू लेकिन मैं लोगा एक क्योंकि मेरे पास यह देखें ring of wealth मेर लोगा तूंकि grand exchange वापसी के लिए मेरे पास स्योरस आ है तो आपने दो लेनी है ठीक है विरॉक जो है विरॉक टेलिपार्ट जो है आपने दो लेनी है मैं इस वक्त एक ले रहा हूं क्योंकि मेरे पास औरेडी है तो इसके लिए मैं एक ले रहा हूं उसके बाद हमें क्या लेना है जी फैला डॉर अपने कॉंटिटी में थ्री लेनी है मैं भी थ्री ले रहा हूं ठीक है और लास्ट चीज जो हमें चाहिए वो हमें चाहिए जी पेस्ट कंट्रॉल टेलिपार्ट ये वाला ठीक है ये हमें कितने बार चाहिए ये हमें चाहिए जी डो दफाह इसको यूज करना है तो तू टाइम यूज करेंगे तो ये तो हमें इन आप थाएं ठीक है कॉंटिटी में सो फ्रेंड हमने सारी की सारी जो चीज़ें यहां पर पर्चेज कर ली दुबारा से बता रहा हूं सबसे पहले हमें क्या चाहिए एक रेड बेरी जो हमने पर्चेज कर ली है उसके बाद एक पिक सेक्स जो हमरे पास ओरेडी है ठीक है उसके बाद दो आइरन बार हमने ले ली यह आपने दो ले लेने हैं ठीक है तो यह सारी चीज़ें मैं यहां पर रखता हूं अंदर ओके दिया फ्रेंड तो यह देखे कोईंस हमारे इतने बच भी गए हैं पिचास के निकाले हैं उसके बाद जस्त हमारे थोड़े से लगे हैं बागी हमारे सेव हो गए ठीक है तो अब हम क्या करते हैं जी सबसे पहले इसको अनलाओ कर लेते हैं यह जितनी चीज़ें इसको हमारे पास है हम जाते हैं सबसे पहले फैला डार में ठीक है तो फैला डार पर मैं खीट करता हूं यह यहां से टेलीपोर्ट हो जाए आशिधा फैला डार आपने बिलकुल सीदा आनए अनए ब्रिज इसके बैक सेड प्र आनाए ब्रिज क्रोस कर नहीं है ठीक है यहां पर बंदा होगा उसका नाम होगा स्क्वार ठीक है यह वाला धंडे वाला बंदा जो है ना इसका नाम स्क्वार इसके इससे टॉक करने इस पर क्लिक करना है ठीक है और Space प्रेस करते रखना है ठीक है, सबसे जो पहला option है अपने वो क्लिक करना है and how is life as a square इस पर आपने क्लिक कर दिना है ठीक है फिर टॉक करनी Space दो बाकि रखना है, यहां पे do you have आपने second वाला option सेलेक्ट करना, I can make a new solve if you like यहां पर अबने क्लिक करना है ठीक है? स्पेस देखकर रखनी है उसके बार आपने क्या करना है? सबसे पहले वाल आपश्वन सो वोट दीज डेसियर my एन अधर मी इस पर आपने क्लिक करना है फॉस्ट पर अप्षिंट पर ठीक है? यहां पर ओके आई विल गिव यू इट अगो ठीक है फॉस्ट अप्शन पर अपने दोबारा गेन क्लिक करना है और स्पेस दबागे रखनी है ओके जी अब हमने जाना है विरॉक दोबारा से ग्रेंड एक्सचेंज के पास अब किसके पास हमने जाना है अब हमने जाना है रियल डो एक देख सकते हैं हमारा जो वर्क है एक बच के पचास मिन्ट पर स्टार्ट हुआ ठीक है तो अब देख सकते हैं हमारा जो स्मिटिंग लेवल हमने कितनी जल्दी हासल करना है 29 चोटी सी एक यह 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 चोटी मास्टर बंदा इससे आपने टॉक करनी है जस्ट तो इससे का यहां से टेलीपॉट हो जाना है इससे यह जो पेस कंट्रोल टेलीपॉट है इससे टेलीपॉट होना है ठीक है इस पर मैं क्लिक करता हूँ यहां से यह टेलीपॉट हो जाएगा बिल्कुल अपने फ्रेंट जैसे खड़ा है इसके सामने आपने जाना है ठीक है यह पुल हो कि छाना है यह एक कश्टी है से इसको क्रॉस करनी विए इस पर आपने क्लिक खना है ठीक है तो यह complete हो जगा आगे चला जाएगा ठीक है अब हमने जाना कहां पर मैं यहां पर वर्ड मैप पर open क्लिक करता हूँ यह हमारा बंदा यहां पर है ठीक है हमने इधर से सीधा चल के इस जगा पर आने यह स्विटिंग वाला पॉइंट बना हुए इस जगा यहां पर एक बंदा होगा मोटा सा थेरगो उसका नाम है ठीक है उस से हमने टॉक करनी है उसको कहना है कि हमें जी एक सौल चाहिए एक तलवार चाहिए स्कुर के लिए तो वो हमें कुछ चीजें लाने का कहेगा तो वो उसकी हमने बात माननी है वो चीजें लेकर नहीं यहां पर मैं स्टैमना पॉश है उसके पास हमने लाजमी जाना है अधरवाइज आपके पास ट्रैमना पुशन नहीं होगा तो वो हम वहाँ पर हमारी डैथ हो सकती है हमारा जितने भी इंविंट्री में समाना है सारा का सारा जाया हो सकता है ठीक है तो इस पर अपने क्लिक करना है और सेकंड वर अपन यह देखें इंविंट्री से यहां से खायब होगी दोबार स्पीर टॉक करनी है ठीक है फिर सेकंड वाला अप्शन सम्टिंग एल्स ठीक है अब जी इससे हमारा जो काम है वो पूरा हो गया ठीक है अब हमने क्या करना है थैर्गो से बात करने के बाद हमने यहां पर एक ग लेंगर जोन वाला यहां पर इसका बार में क्लिक करता हूँ ठीक है तो यह नीचे चला जाएगा बंदा हमारा लेकिन यहां पर एक चीज़ का खिया रखना है आपने अपनी पावर का खियार है ठीक है फूर इसलिए हमने लिए यहां पे बंदे जो बहुत डेंजर होंगे ठीक है वो आपको बार बार हिट करने की कोश्च करेंगे उन से बच के और बचना कैसे है मैं अभी आपको उसका बता देता हूं एक पॉइंट है वहां पर रुकना है क्योंकि यहां पर जो लेवलिंग वाले बंदे हैं बहुत डेंजर है वो आपको किल कर सकते हैं और हमारी यहां से जितनी चीजेजे होंगी फिर हैं में बार यहां से आना पड़ेगा तो मैं Chicago से दौर लगाता उउए ठीक है मैं एक बार दफ़ा फिर स्टेमना पूशिन पी लेता हूं ताकि हमारा जोस्टेमना फिर से sehr नाुए ठीक है तो मैं यहां से डाड़ना शूरू करता हूं बिलुक्ल इस ही जैसे में जा रहाूं ठीक है यह देखे हमारा हिट पॉइंट काम हो गए मैं 12 से मचली खा लेता हूँ ताके फिल हो जाए यहां पर आइस मैन होंगे ठीक है वो बार बार आपको हिट करने की कोशिश करेंगे उन से बच कर यहां पर हमने निकलना है जी यह बड़ी जल्दी आपकी पावर ले जाए गे यहां पे एक पॉइंट हैस मिटिंग ऑड़ा बिल्कुर इसके पीछे चले जाना आपने कोई दोड़ हां यहां पहाँ आपने आ जाना यहां पर ठीक है यहां पब आपको यह कुछ नहीं करेंगे यह कभी कबार यह ऐसा मौका मिलता है ठीक है तो यहां पर आपने सिर् कि पत्थर आगे यहां पर हमने फैलाडोर यूज़ करना और फैलाडोर जाना दुबारा ठीक है फैलाडोर जाना बिलकुल उसी के बंदे के पास जाना है स्क्वियर के उससे बात करनी है फिर से जस इस बार टॉक करनी कोई आप्शन नहीं हमें देगा बताएगा कि हम आपका काम कर रहे हैं ठीक है हमने यह इसको बताना है तो किदर है वह जी यहां पर होगा यह खड़ा होगा ठीक है इसे बillos टॉक करनी प्रेस करके रखना है ठीक है अब हमने को करना है यह फस्ट्वाल डोर है इसको आपन करके इंटर हो जाना है सेकंड वाला भी उपन करना है इंटर हो जाना है थर्ड वाला भी उपन करना है इंटर हो जाना है ठीक है और यह जो लेडर है या सीडी है इसको क्लाइम अप कर जाना है मतलब उसके उपर चड़ जाना ठीक है यहां पर एक और डोर होगा इसको अपने उपन करना है और आगे चले जाना है ठीक है यहाँ पर यह देख सकते हैं आपके पास यह कुछ सीडिया है इस पर मैं directly क्लिक कर देता हूं तो यह उपर जाना है यहाँ पर हम पर पस कबीड़ होगा हमने ठेरगो के लिए एक पैंटिंग चोरी करनी है ठीक है लेकिन यहाँ पर सर विवन होगा उससे उम्हें जरूर बचना है क्योंकि वह हमें चोरी नहीं करने देगा यह वाला बनता ठीक है तो यह दूसरी तरफ और तो इससे में यह कब क्रास राय庭 यहां से हमने २्हीं स्क्रॉट की मदद से यहां से भी टालुप Isa लाते हीरो के पास जाना चाहिएं पिलकुल है जование आगे जाना कर्या है यह जो फूल्बनी यहां पर इसका के राइड क्लिक करना और यहां पर च्रावल और क्लिक कर देना अनैrael millennials AUD ton जाना है और उसको यह पेंटिंग देनी है वह खुश हो जाएगा फिर दुबारा से टॉक करनी है तो हमें एक छोटा सा खंजर बना देगा ठीक है तो वह जाके हमने दुबारा से फैला डॉर में स्कुर्ड के देनी और इसकुर्ड जो हमारा जो कुस्ट पॉइंट है वहां पर कम्प्लीट कर देगा तो अभी देख सकते हैं मैं आपको दिखा देता हूं ये देखें माइनिंग हमारी जो 10% है ठीक है और इसके नीचे जो है स्मिटिंग जो लेवल है वो बिलकुल वन बाई वन है ठीक है तो ये थेरगो इससे में बात करता हूं सेकंड वल आप्शन स किसी हम इससे टॉक करेंगे ये हमसे पेंटिंग जो यहां से ले लेगा ठीक है मैं इदर हो जाता हूं थोड़ा सा माय कैमरा ले लिए तो फिर से बात करनी ठीक है सेकंड वल आप्शन सम्टिंग एल्स तो यह हमारी दो यह और एक पत्थर से हमें बना देगा जी यह देख के पास जाना है वो किदर चला जा रहा है तो जैसे हम इसको सोल्ड देंगे तो यह हमें यहां पर कुस्ट जो हमारी यहां पर कंप्लीट कर देगा इससे बात करते हैं यह खड़ा हुआ ठीक है तो अभी देखते हैं क्या होता है यह देखें जी कंगरेचलेशन यू हैव कं इनाइट सौल्ड क्वेस्ट यो और रिवार्डिट वन क्वेस्ट पॉइंट बारहाजार साथ सो पचीस स्मिथिंग लेवल अगर मैं इसको जैसी क्रॉस करूंगा तो आप देख सकते हो नीचे हमारा जो स्मिथिंग पॉइंट है वो देखें यूर स्मिथिंग लेवल इस नाउ 29 तो हमारा जो स्मिथिंग लेवल है यहां पर 29 हो चुका है ठीक है अब मैं अगर लेवलिंग वाले अप्शन पर आता हूं तो देख सकते हैं ठीक है 29 बाई 29 तो यह छोटी सी क्विस्ट सी हमने एक 50 पर शुरू की थी दो बजगे मतलब 10 मिनटी लगें तो हमने यह जो लेवल है गेन कर ली है तो अब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी अगर आप इसकी 35 लेवलिंग करना चाहते हैं तो थोड़ी सी आप खरीद ले वो वाली आईरन बार और 394 आईरन बार खरीद ले और लगाना शुरू कर दे तो आपका 35 लेवल हो जाएगा कंप्लीट तो मैं यहां से ग्रेंड एक्सचेंज जाता हूँ आपके पास ब्रॉक होगा मेरे पास यह रिंग है तो मैं यह ग्रेंड एक्सचेंज ड्रेकली चाला जाता हूँ यहां से इसको जाया मत कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा अपने सोशल मीडिया पर भी यह जो मेरी वीडियो लिंग्स है दिया करो इससे मेरी फीड़ बैक अच्छी हो जाती ठीक है मेरे चैनल थोड़ा सा ग्रोव करने में मर्द करो अब मेरी मैं आपक इतनी करता हूं मेरा इतना तो हक बनता है तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और साथ-साथ बेल आइकन होगा उसको प्रेस कीजिए ताकि फ्यूचर में जैसी कोई इंटरस्टिंग वीडियो आए तो हक तक पहुंचे और एक बात और मैंने फस्ट वीडियो में आप से कम्प्लीट नहीं हो रही अपना अकाउट मुझे दीजिए विल्कुस सेफ रहेगा आपका काउंट मैं आपको विस्ट किस तरह कम्प्लीट करके दिया करूंगा ठीक है तो आपके भी हेल्प हो जाएगी और लोगों की ठीक है तो मिलते हैं किसी और इंशाललह अच्छे से टुटोरियो में अब मैं वीडियो जो लेकर आऊंगा नहीं